मेरे अजीज दोस्तों अब आता हूँ जरा हमारी हुकूमत के तरफ मासुम भूली बीजिपी की साती हाथ देने वाले हाथ बताने वाले तो सुनेते हम ये ये तो गस भर के हाथां दे रहा बंदा एक जने सी पंजा बताते तो डरते थे ये तो पंजा भी ने बता रहा हाट डाल दे के बो रहा मैं कर दिया क्या कर लेते कर लो बिटें तीन साल अभी है गुजार लो हाएंदा साल आते हाएंदा इलक्शन में कैसा आते वो भी देखींगे हम इंशाला ऐला तुम्हारी तक्त को तुम्हारी नीचे से ना खिच ले तुम्हेरा नाम जाफर में तुम आल्ला के घरों को गराते हैं तो अल्ला तुमко गिराके बता जेंगा बाद लोग आए उनके चेले यां फिरते रहते हैं उनके साहभजादे आजकल होल सिटी का दोरा कर रहीं मुझे नहीं मालूम था नहीं तो मैं सामें आगे ठढ़ जाता था उनके वो तो आके निकल गए उनों उसके बाद मालूम हुआ मगर याद रखो हम बाद क्योंके खामोश इसवाद से है कि परसनला बोर्ट ने हमको यह दायत दी कि दो हफ़ते इंतिजार करो हम दो हफ़ते इंतिजार करेंगे उसके बाद यह हकूमत को हम आग बता देंगे और दीदे बता कर बात करेंगे मौत سے डरते ने मियां हम تو आए हैं मरने के लिए और मरेंगे खेयामट में उठेंगे तो शान से उठने वाले हैं स्रकार के उम्मती बने के उठेंगे मेरे स्रकार परमाएंगे देखो यह मीरा उमती है अरे यह काफी है हमारे झुओ तुम हमारे कुछ भी नहीं है वाजसे हमारे जिन्दगी भी ल्लह के लिए है और मौत भी ल्लह के लिए मैं हमारे हुकूमत को बार बार हमारे कहना हूँ लेकिन बगेर कान के है हद advertised मैं या तो हत्ती के काना है पड़ पड़ाते हैं तो बाहें निकल जारी शायद बात मगर याद रखो अगर तुमको हुकूमत करना है तो गांदी जी की वो बात को फालो करो जिसमें उन्होंने अपने अखबार में एक इंटर्वियू देते वे कहा था अगर तुमको हुकूमत करना है तो अबू बकर उमर के जैसी हुकूमत करो वो अखलाख वो किरदार वो अन्दास कि कुछ नहीं है बाड़ी गाड़ा नहीं है मगर बाड़ी गाड़ा भी रहे तो उत्ता डरते लोगां या हज़त अमर के पास नो बाड़ी गाड़ मगर फिर भी क्या है जहां बैठे हैं वहीं आपका रात चल रहा है सुभान आल्ला मेरे अजीज दोस्तों आप लोग भी जात दुआ करो मस्जद के लिए याद रखो तुम मस्जद से महबद रखेंगे ना तो अल्ला तुम से महबद रखेगा तुम मस्जद के लिए तरब के दुआ करेंगे अल्ला मिया तुमारे लिए जो तरब ने की है जो चित सलाइए दिया है अल्ला उसकी वज़े से तुमारी अमर में बरकत अता फर्मा देगा बरकत तुमारी कुछ भी नहीं दो तरीख से मिल सकती या तो खर्चियो या तो अल्ला को राजी कर उमर में बरकत दो तरीख से मिलती या तो सद्खा दो सद्खा दो बिलत दौाखन में एक लाग बिल दिंगे तो अच्छे काम को दो पैसे देड़ सुर रोपे दो दो वही दौखने का आगया लेटर दौखने की बिल है एक साहिब को हाट अडेक हो आगय थे मैं बहला है कई को हाट अडेक हो आगय थे उन्हों तो शूगर के वाद से गय थे ना तो लेने वो शूगर के जब इलाज हो गई उसके बाद बिल आई वो बिल देखके उनको हाट अडेक भी हो गया एक बीमारी थी उसो दो बीमारी में चले गई अल्ला के वासे दिया करो अल्ला की रह में दिया करो अडोस पोडोस का ख्याल रखो अडोस पोडोस के लिए अपने घर से कुछ अरदाज भीजो पैसे भीजो ताकि तुम्हारे घर के बाजु चिराख जलेगा तुम्हारे घर के बाद उचुला जलेगा तो शायद अल्ला तुम्हारी उमर में बरकत अता फर्मा देगा और इसी तरीखे से जब तक तुम अपने मौला को राजी नहीं करेंगे ना तुम्हारी उमर का कोई भरोसा नहीं है Allah तुम्हारी उमर में बरकत कब देगा Allah को राजी कर लो Allah तुम्हारी उमर में बरकत देगा